रोजाना ताजा खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटस्ट खबरे सबसे पहले का टाइम है और नपढ़ाई का गोवा युनिवर्सिटी में पीए चड़ी कर रहे शिलिम खान ने इसी टॉपिक पर अपनी थीसिस तयार की थी उनकी रिसर्च रिपोर्ड के मुताबिक ये मासून दिन के बारह से 14 गंटा मजदूरी करते हैं इन में से कुल 6 प्रतिशत बच्चों को काम के दौरान ब्रेक लेने की इजाज़त मिलती है कभी चायद तो कभी जूस पिलाते मिलते हैं ये बच्चे बाल मजदूरी हमारे आसपास ही होती है लेकिन हम कभी इस तरब ध्यान नहीं देते दैश कई घरों में जाड़ों पोंचा से लेकर खाना पकाने बच्चे संभालने और बरतंद होने जैसे कामों के लिए बच्चों को ही रख लिया जाता है पढ़े लिखे वर्क के घरों में भी ये बाल मजदूर काम करते नजराते हैं दैश शिलिम खान की रिपोर्ट के मताबिक अकेले गोवा में हर साल साथ हजार बच्चे मजदूरी के लिए अन्य राज्यों से लाए जाते हैं इन बाल मजदूरों में 38 फीस दी बच्चे यूपी और 33.4 फीस दी बच्चे करनाटक से लाए जाते हैं दैश शिलिम ने 300 बाल मजदूरों, 200 एंपलोयर्स और 100 पेरेंस या गार्जियन से इस टॉपिक पर इंटर्व्यू किये